मोहपा शहर में मधुगंगा नदी पर पुलिया है, जिसकी हालत खस्ता हुई है। इस पुलिया के नए निर्माण के लिए पिछले तीन सालों से फंड उपलब्ध है। साथ ही पुलिया के लिए ठेकेदार को 11 सितंबर को निर्माण के आदेश भी दिए गए थे। हालाँकि पुराने पुलिया के पास पानी की आपूर्ति पाइप और बिजली के खंभे के स्थानांतरण में देरी के कारण पुलिया का निर्माण कार्य शुरू नहीं हुआ।
परिणाम स्वरूप इस पुलिया पर दुर्घटनाओं का खतरा बढ़ गया है। 26 जून को आयोजित आम बैठक में संकल्प संख्या 22 ने ठेकेदार श्याम सिंह देव सिंह ठाकुर को वित्तीय वर्ष 2018-19 में पाँच विभिन्न योजनाओं के विकास कार्यों को करने का निर्देश दिए थे। इनमें से कोई भी विकास कार्य निर्धारित समय सीमा के भीतर पूर्ण नहीं हुआ है। कुछ कामों को दो महीने 10 से 12 महीने की अवधि दी गई, जबकि चार महीने के कामों को पूरा करने के लिए 10 से 12 महीने दिए गए। इसके अलावा एक ही वित्तीय वर्ष में एक ही ठेकेदार को पाँच अलग-अलग काम दिए गए। यदि प्रशासन उसी ठेकेदार को मधुगंगा नदी पुलिया का निर्माण देने के लिए सहमत होता है, इसलिए कुछ छह काम होंगे। सरकार के सार्वजनिक निर्माण नियमों के अनुसार एक वित्तीय ठेकेदार को एक वर्ष में तीन से अधिक विकास कार्यों का आदेश नहीं देना चाहिए। सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव पारित किया गया कि श्याम सिंह देवी सिंह ठाकुर को अब मधुगंगा नदी पर पुल के निर्माण का काम नहीं दिया जाना चाहिए। हालाँकि 24 जुलाई को नगर पालिका फिर से सरकार की स्थायी समिति संकल्प संख्या 19 के लोक निर्माण नियमों के अनुसार एक वर्ष में एक वित्तीय ठेकेदार को तीन से अधिक विकास कार्यों का आदेश नहीं देने का आदेश रद्द कर दिया। और जैसा कि कार्य बजट पुराना है, अन्य ठेकेदार काम नहीं करेंगे, ऐसा संदेह जताया जा रहा है। या अगर बजट को एक नई तकनीकी स्वीकृति मिल जाती है तो काम की लागत में वृद्धि होने की संभावना है और नगर परिषद अतिरिक्त धन उपलब्ध कराने में सक्षम नहीं होगा। साथ ही पुलिया की तकनीकी स्थिति बहुत ही खराब है और उस पर यातायात को कभी भी रोकना होगा। स्थिति की गंभीरता को समझते हुए सभी सदस्यों ने जोर देकर कहा कि पुल का निर्माण तत्काल किया जाना चाहिए। श्याम सिंह ठाकुर और कंस्ट्रक्शन काटोल को अनुमति दर से तीन दशमलव छियासठ प्रतिशत कम दर पर वर्क ऑर्डर दिया जाना चाहिए और निर्माण समय सीमा के भीतर उसके द्वारा किया जाना चाहिए और इसे कार्य स्वीकृति के लिए सामान्य निकाय के सामने रखा जाना चाहिए। पुल के निर्माण की लागत निन्यानवे लाख है और चूँकि पुल का निर्माण अभी शुरू नहीं हुआ है, इस जगह के नागरिकों ने सवाल उठाया है कि पुल को पूरा होने में कितने दिन लगेंगे।